हम सब अपनी लाइफ में डेली एक रूटीन के अकॉर्डिंग चलते हैं। सुबह उठने से लेकर रात को सोने तक दिन के सारे काम हमारे फिक्स होते हैं और इस रूटीन से हमारी लाइफ जो है बहुत इजी हो जाती है। तो फिर हम अपने बच्चों का रूटीन क्यों नहीं बनाते? Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूं सुजाता, आप देख रहे हैं MommysDiaryHindi, सीखो तो पूरा सीखो। और आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं कि बच्चों के लिए उनका डेली रूटीन क्यों ज़रूरी है।
मेरे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट अपडेट्स के लिए।
अगर आप बच्चे का डेली रूटीन बना देंगे तो आपको जो सबसे पहला और सबसे बड़ा फ़ायदा होने वाला है वो ये है कि बच्चे के जो खाना खाने में नखरे होते हैं या खाना नहीं खाते हैं, वो प्रॉब्लम आपकी सेवेंटी परसेंट सोल्व हो जाएगी। जैसे जो लोग चाय पीते हैं उनका चाय पीने का भी टाइम फिक्स होता है। मान लीजिए कुछ लोग शाम को चार बजे के आसपास चाय पीते हैं, तो जैसे ही चार बजने वाले होते हैं उनको अंदर से क्रेविंग होना शुरू हो जाती है कि चाय का टाइम हो गया, चाय का टाइम हो गया। बिना घड़ी देखे भी उनको ये फील हो जाता है कि चाय पीने का टाइम हो गया है। तो यही बच्चों के साथ भी होगा। अगर आप उनको डेली एक ही टाइम पे खाना खिलाएंगे तो वो फिज़िकली और मेंटली उस चीज़ के लिए प्रिपेयर हो जाते हैं। मान लीजिए आप उनको रोज़ सुबह आठ बजे ब्रेकफास्ट देते हैं, तो डेली अगर आप उसको आठ बजे ही ब्रेकफास्ट देंगे तो हो सकता है पहले दिन वो ना खाए, दूसरे दिन वो एक बाइट खाएगा, तीसरे दिन वो दो बाइट खाएगा। ऐसे धीरे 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 करके जब आप उसको डेली रोज़ आठ बजे ब्रेकफास्ट देंगे तो कुछ टाइम के बाद उसकी जो बॉडी है वो भी रोज़ आठ बजे जो है डिमांड करने लग जाएगी, भूख लगने लग जाएगी और जो है दिमाग से मेंटली भी वो पूरी तरह से प्रिपेयर होगा। जैसे ही आप खाना लेके आएंगे वो प्रिपेयर होगा कि हाँ अब मुझे खाना खाना है। तो यही मतलब ऐसे ही लंच और डिनर जब सब उसका रोज़ एक ही फिक्स टाइम पे होता है तो बच्चे को अपने आप भूख भी लगने लग जाती है और वो मेंटली भी रेडी हो जाता है कि हाँ अब मुझे खाना खाना है। तो आप ये ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। अगर आपके बच्चे खाना खाने में आनाकानी करते हैं तो उनको एक रूटीन में खाना खिलाना शुरू कीजिए, देखिएगा आपकी प्रॉब्लम कैसे चुटकियों में दूर हो जाती है। दूसरा जो रूटीन का फ़ायदा है वो ये है कि रूटीन जो है बच्चों में डिसिप्लिन लेके आता है। अब आप अपने बच्चे को रोज़ सुबह सात बजे मान लीजिए उठा देते हो, फिर आप बच्चे को पानी पिलाते हो, फिर उसे ब्रश कराते हो, फिर नहलाते हो, फिर ब्रेकफास्ट कराते हो, फिर थोड़ा बड़ा बच्चा है तो वो स्कूल चला जाता है, छोटा बच्चा है तो वो घर में कुछ करता है। लेकिन आपने उसका हर टाइम फिक्स कर दिया है कि आप इतनी देर टीवी देखोगे, इतने बजे खाओगे, इतने बजे सोओगे। तो बच्चे क्या है, कुछ टाइम के बाद, कुछ महीनों के बाद, कुछ सालों के बाद जैसे जैसे वो बड़े होते जाएंगे वो उनकी एक आदत बन जाएगी। थोड़ा बड़ा होने के बाद बच्चा जो है खुद ही उठने के बाद खुद अपने आप पानी पी लेगा, खुद बाथरूम में जाके ब्रश करने लग जाएगा या फिर आपको आवाज़ लगाएगा कि मम्मा ब्रश करा दो, मम्मा नहला दो। आप भूल जाओगे लेकिन बच्चा नहीं भूलेगा कि हाँ अब मेरा खाना खाने का टाइम हो गया है, मम्मा खाना खिला दो। तो ये अगर आप रूटीन अपने बच्चे में ले आते हैं, रूटीन की रूटीन में उनकी लाइफ को ढाल देते हैं, तो वो बहुत डिसिप्लिन में अपनी लाइफ को जीना सीख जाएंगे और इंडिपेंडेंट हो जाएंगे, अपने काम खुद भी करने लग जाएंगे। और अगर बच्चे का कोई रूटीन ही नहीं है, किसी दिन आप उसको ब्रश करा रहे हो, किसी दिन आप नहीं करा रहे हो, किसी दिन आप उसको नौ बजे नहला रहे हो, किसी दिन एक बजे नहला रहे हो, तो बच्चा फिर डिसिप्लिन तो दूर की बात है, उसको ये भी समझ नहीं आएगा क्या ये नहाना या फिर ब्रश करना या फिर खाना ये मेरा डेली डेली की लाइफ का एक इम्पोर्टेंट हिस्सा है या नहीं। तो लाइफ के जो डेली के हमारे काम होते हैं उनकी इम्पोर्टेंस समझाने के लिए भी एक रूटीन में वो काम करना ज़रूरी होता है। तीसरा ये है, बच्चे टाइम की कद्र करना सीख जाते हैं। उनका उठने का और सोने का और स्कूल जाने का टाइम फिक्स है, तो वो हर काम अपने टाइम के अकॉर्डिंग करेंगे और टाइम से स्कूल पहुंच जाएंगे। अब जो बच्चा किसी दिन छः बजे उठ जाता है, किसी दिन नौ बजे उठता है, किसी दिन रात को आठ बजे सो जाता है, किसी दिन बारह बजे सोता है, उसका कोई टाइम फिक्स ही नहीं है, तो फिर उसकी जो है हर काम हड़बड़ी में होगा, ना ही उसको टाइम की कोई कद्र समझ में आएगी कि हाँ मुझे क्यों टाइम से सोना और क्यों टाइम से उठना चाहिए, ये उसको कभी समझ ही नहीं आ पाएगा। रोज़ स्कूल में लेट होगा, हर काम में लेट होगा, होमवर्क करने में लेट होगा। तो टाइम की कद्र समझाने के लिए भी बच्चों का रूटीन बनाना बहुत ज़रूरी होता है। और लास्ट ये है कि बच्चों की हेल्थ भी रूटीन पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करती है। तो बच्चा जब एक डिसिप्लिन में रहता है, एक रूटीन में रहता है, तो उसकी लाइफ इजी होती है, तो उसकी हेल्थ पे भी ये बहुत इफ़ेक्ट डालता है। तो आपके बच तो अगर आप अपने बच्चे को डिसिप्लिन में लाना चाहते हैं, उसको इंडिपेंडेंट बनाना चाहते हैं, उसमें कॉन्फिडेंस लाना चाहते हैं, उसकी हेल्थ अच्छी रखना चाहते हैं और उसको चाहते हैं कि वो अच्छे से खाना खाए, तो उसका डेली रूटीन बनाना आज से ही स्टार्ट कर दीजिए। उसका जो उठने का टाइम है और जो सोने का टाइम है, चाहे वो कुछ भी हो, ज़रूरी नहीं है कि वो रात को आठ बजे ही सो रहा है, दस बजे सो रहा है, ग्यारह बजे सो रहा है, जिस भी टाइम सो रहा है, जिस भी टाइम उठ रहा है, उसी के अकॉर्डिंग उसके दिन का, पूरे दिन का आप रूटीन सेट कर लीजिए। इतने बजे ब्रेकफास्ट देना है, इतने बजे नहाना है, इतने बजे लंच, इतने बजे डिनर, इतने बजे नैप, पूरा चार्ट पेपर पे बना के अपनी दीवार पे चिपका लीजिए और आज से ही अपने बच्चे को उस रूटीन में डालना शुरू कर दीजिए। अब बच्चे को रूटीन में ढालने के लिए कोई एज नहीं होती है, आप छः महीने से ये स्टार्ट कर सकते हो और किसी भी एज का आपका बच्चा हो उस एज में आप बच्चे को रूटीन की आदत डाल सकते हो। बस छोटे बच्चों को कुछ भी सिखाना थोड़ा इजी होता है, बड़ा बच्चा जब हो जाएगा तो उसको रूटीन में लेके आना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो जब से आपका बच्चा सॉलिड पे आ जाता है तब से आप उसका एक रूटीन फिक्स कर सकते हो। रोज़ डेली रूटीन में उसके काम करो, बच्चे को तो कुछ पता ही नहीं होता, जिस रूटीन से आप उसको जो काम करवाओगे वो उसकी हैबिट बन जाएगी।
तो आप जब चाहें, जिस एज के भी आप ये बच्चे हैं, उसको एक रूटीन, उसका एक रूटीन बना लें और उसमें उसको ढाल लें। और अगर आपको समझ नहीं आ रहा है कि मैं बच्चे का रूटीन कैसे बनाऊं, तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मेरा बेटा अभी ढाई साल का है, तो तीन साल तक के बच्चे का रूटीन मैं आपको डेफिनेटली सजेस्ट कर सकती हूँ। अगर आप मुझे कमेंट करके कहेंगे तो मैं ज़रूर उस पर एक वीडियो लेके आऊँगी। तो अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, पसंद आया है, तो प्लीज़ इसको लाइक कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को शेयर ज़रूर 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 करना सब पेरेंट्स के साथ। तो मैं ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ लेके आती रहूँगी। तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहें, अपने बच्चों का ध्यान रखें।